So hey guys, welcome to exam news, welcome to मेरे प्यारे class 10th and 12th students जिन्होंने अभी अभी एग्जाम दिया है। कुछ बच्चे खुश हैं, कुछ बच्चे उदास हैं, बट आज की इस वीडियो को देखने के बाद, इस वीडियो में जितने भी बच्चे अपने रिजल्ट को लेके परेशान है या प्रॉब्लम हो रही है उनको रिजल्ट को समझने में, आगे क्या करना है कुछ भी, वो सारे डाउट्स इस एक वीडियो में ही तुम्हारे क्लियर होने वाले हैं। सारी ऑफिशियल न्यूज दूंगा, सारी अपडेटेड न्यूज दूंगा, ध्यान से देखना वीडियो को। और वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसे ही ऑथेंटिक एंड ऐसे ही अपडेटेड न्यूज तुम्हें हर रोज सुबह एंड एक वीडियो शाम को डेली मिलने वाली है गाइस। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज हम इन सारे टॉपिक्स, यहाँ तो खैर कम लिखे हुए हैं, अंदर बढ़ते हैं और कई सारे टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे कि जो बच्चे अपने रिजल्ट को लेके काफी ज्यादा परेशान है वो क्या करें और कैसे उनका प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकलेगा। तो प्रॉब्लम नंबर फर्स्ट, मैंने ये सारे प्रॉब्लम्स तुम्हारे कमेंट्स में से लिए हैं, जो भी तुमने लास्ट वीडियो में उसके पहले वाली वीडियोस में जो भी कमेंट किए हैं उन सारे कमेंट्स को मैंने रीड किया और फिर यहां पर वीडियो को यहां पर देखा कि इन सारे टॉपिक्स पर हमें वीडियो बनाना चाहिए गाइस। तो सबसे पहले बात करते हैं कितने सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट का एग्जाम दे सकते हैं। तो गाइस जो कंपार्टमेंट का एग्जाम है वो तुम दे सकते हो टू सब्जेक्ट्स में। यस, दो सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट का एग्जाम दे सकते हो, बट स्टिल एक सब्जेक्ट का जो कंपार्टमेंट होगा वो इस साल होगा, this year, यानी जो कंपार्टमेंट का एग्जाम होगा वो होगा, और एक कंपार्टमेंट का एग्जाम टू 2023 में दोगे। बट स्टिल इस चीज के बारे में भी CBSE एक और अपडेट निकालेगी क्योंकि हो सकता है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत तुम्हें कई सारे मौके मिल जाएं इस साल ही तुम्हारे क्लास ट्वेल्थ के या टेंथ के का जो कंपार्टमेंट का एग्जाम है उसको पास करने की। तो परेशान मत हो, एक सब्जेक्ट तो तुम पक्का देने वाले हो, बट अगर तीन सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट तो होती नहीं, तुम्हें पता है। एक सब्जेक्ट का कंपार्टमेंट है तो इस साल ही दे दोगे, दो साल है, दो कंपार्टमेंट है तो अभी के रूल के अकॉर्डिंग एक इस साल दोगे और एक अगले साल दोगे। नेक्स्ट प्रॉब्लम पे बढ़ते हैं। तो कब होगा कंपार्टमेंट का एग्जाम? तो कंपार्टमेंट का एग्जाम हो सकता है 22 से 25 अगस्त के बीच में हो। यस, 22 से 25, बट मेनली अभी ऐसे लीक्स निकल कर आ रहे हैं या अपडेट का देखें तो 23 अगस्त, 23 अगस्त को एक डेट फिक्स की गई है कि इस दिन से तुम्हारे कंपार्टमेंट के एग्जाम शुरू होंगे गाइस। तो ऑन एन एवरेज तुम्हारे पास अपने सब्जेक्ट को प्रिपेयर करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक महीना है। तो जितने भी बच्चे अभी तक कंपार्टमेंट के एग्जाम कंपार्टमेंट आ चुकी है, मेक श्योर बच्चों पढ़ना शुरू कर दो, कंपार्टमेंट में जम के मेहनत कर लो। आगे नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं। तो आरटी लिखा है रिजल्ट में, रिजल्ट में आरटी लिखने का मतलब है कि रिपीट थ्योरी। यस, आरटी लिखने का मतलब है रिपीट थ्योरी। शॉर्ट में बताऊं तो जो बच्चे अपने थ्योरी एग्जाम और प्रैक्टिकल एग्जाम दो होते हैं ना एक ही सब्जेक्ट में, प्रैक्टिकल में पास हैं बट थ्योरी में पास नहीं है, तो उन्हें ये थ्योरी एग्जाम देना पड़ेगा फिर से। अभी मैं सबका सिलेबस भी बताऊंगा वीडियो के एंड में, वीडियो को लास्ट तक देखना। रिपीट थ्योरी का मतलब यह है कि आप थ्योरी में पास नहीं हो बट प्रैक्टिकल में पास हो चुके हो, तो कहीं ना कहीं आपको एक मौका मिल रहा है दोबारा से थ्योरी एग्जाम देने का, है ना। तो जो बच्चे रिजल्ट में आरटी लिखा हुआ है वो भी परेशान ना हो, किस सब्जेक्ट में आरटी लिखा हुआ है वो पता करो, देखो और उसके प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो। एग्जाम जो होगा वो कंपार्टमेंट वाले एग्जाम के टाइम पे ही होगा, यानी 23 अगस्त को, मतलब 23 अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ बढ़े तो फॉर्म कब आएगा? फॉर्म आपका वन वीक के अंदर आ जाएगा।
वन वीक के अंदर फॉर्म आ जाएगा। एग्जाम डेट की बात करें तो 23 अगस्त से एग्जाम स्टार्ट होंगे, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के अलग-अलग दिन होंगे। सिलेबस की बात करें तो सिलेबस हमारा जो होने वाला है वो टर्म टू का सिलेबस होने वाला है। यस, टर्म टू का सिलेबस होने वाला है। ध्यान से समझो, जो भी सब्जेक्ट में आरटी है, <clears throat> जिस भी सब्जेक्ट में तुम्हारे कंपार्टमेंट है, जिस भी सब्जेक्ट में, वो सारे सिलेबस क्या होने वाला है, टर्म टू का सिलेबस होने वाला है। आगे बढ़ते हैं, फाइव सब्जेक्ट में पास है, बिल्कुल पास, और वन सब्जेक्ट में अगर आरटी लिखा हुआ है तो क्या एग्जाम देना जरूरी है? नहीं, तुम्हारी मर्जी है। दो केसेस हैं, एक तो एग्जाम तुम दोगे तो क्या होगा और एक एग्जाम नहीं दोगे तो क्या होगा। अगर एग्जाम दोगे, मान लो जैसे एक सब्जेक्ट मैथ ले लेते हैं, मैथ में तुम्हारी आरटी है और अगर तुमने एग्जाम नहीं दिया, इंप्रूवमेंट का एग्जाम नहीं दिया <clears throat> तो होगा क्या, आगे का करियर तुम मैथ से कंटिन्यू नहीं कर पाओगे। सॉरी, अगर एग्जाम दे दिया तो मैथ से कंटिन्यू कर पाओगे। यस, आगे का करियर मैथ से कंटिन्यू कर पाओगे। और यहां पर अगर आरटी वाले सब्जेक्ट का तुमने एग्जाम नहीं दिया है तो आगे का करियर जो है वो कंटिन्यू नहीं कर पाओगे उस सब्जेक्ट से। बाकी अदर सब्जेक्ट से कर सकते हो, बट मेरा ऐसा मानना है कि देना आरटी का एग्जाम देना, इंप्रूवमेंट हो जाएगी, करियर चूज करने में ऑप्शन ज्यादा हो जाएंगे तुम्हारे पास। नेक्स्ट बढ़ते हैं टोटल मार्क्स, जो सिलेबस होगा, किसका सिलेबस, एक तो हमारा कंपार्टमेंट का और प्लस आरटी वालों का, इन दोनों का सिलेबस या फिर इंप्रूवमेंट का सिलेबस क्या होने वाला है। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग देखें तो हमारा जो सिलेबस होगा वो होगा टर्म टू का सिलेबस। यस, टोटल मार्क्स कितने होंगे, फोर्टी। फोर्टी में से कितने मार्क्स पासिंग हो गए, थर्टीन पॉइंट टू, मतलब टोटल वही thirty three percent. Thirty three percent का जो पासिंग मार्क्स होगा वही क्या होगा, पासिंग मार्क्स। मतलब जो तुम्हारा कंपार्टमेंट का एग्जाम है या जो आरटी का एग्जाम तुम दोगे उसमें तुम्हारा एग्जाम फोर्टी मार्क्स का होगा और फोर्टी मार्क्स में तो तुम्हें एटलीस्ट थर्टीन पॉइंट टू मार्क्स लाने हैं उस सब्जेक्ट को पास करने के लिए गाइस। और सबसे बड़ी बात, टेंथ में कंपार्टमेंट है तो क्या इलेवेंथ में एडमिशन मिलेगा? यस, मिलेगा बच्चों। इलेवेंथ में एडमिशन आपका हो जाएगा, आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, बट आपके एडमिशन को, आपके एडमिशन को होल्ड पर रखा जाएगा। अभी होल्ड कह लो या फिर स्टैंड बाय पे रखा जाएगा, जस्ट because कि जब आप कंपार्टमेंट का एग्जाम दोगे, कंपार्टमेंट के एग्जाम में अगर आप पास हो जाते हो या फेल हो जाते हो, I hope कि कोई बच्चा फेल ना हो, अगर पास हो जाते हो तो आपकी क्लास एडमिशन, एडमिशन जो होगा वो फिक्स हो जाएगा कि हाँ चलो ठीक है आपका एडमिशन हो गया। बट अगर आप फेल हो जाते हो, इन केस भगवान न करे आप फेल हो, बट स्टिल अगर कुछ बच्चे फेल हो जाते हैं तो इस केस में क्या होगा, आप फिर इस तरह से क्या हो जाओगे फेल, और आपका जो स्टैंड बाई पे एडमिशन था वो कैंसिल हो जाएगा। बात समझ में आ गई? I hope कि अभी सारे डाउट्स को तुम्हें क्लियर होने में हेल्प मिल रही होगी। बात करते हैं प्राइवेट स्टूडेंट्स की, तो प्राइवेट स्टूडेंट्स के साथ भी जो भी सिनेरियो है, चाहे उनकी कंपार्टमेंट हो, आरटी हो, और प्रैक्टिकल के मार्क्स नहीं आए हो, इन सारे पे मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। पहली चीज तो स्पेशल वीडियो बनाऊंगा, जल्दी आ जाएगी वीडियो, कल तक हो सकता है आ जाए। बट स्टिल अगर तुम्हें मान लो जानना भी है तो ये सारी चीजें सेम होने वाली हैं रेगुलर स्टूडेंट्स की तरह। रेगुलर स्टूडेंट जो हैं उन्हीं की तरह सारी चीजें सेम होने वाली हैं। बट अगर हम बात करें प्रैक्टिकल मार्क्स की, तो प्रैक्टिकल मार्क्स के लिए आपको जाकर ऑफिस में बात करनी पड़ेगी। अगर आपके मार्क्स नहीं है तो सैटरडे संडे ऑफ रहता है, मत जाना, ये जाना तुम मंडे को, और जितनी जल्दी चले जाओगे उतनी ज्यादा तुम्हें हेल्प मिलेगी गाइस। तो ये तो रही अभी आज की अपडेट। अभी एक चीज और अगर हम बात करें तो सेम अभी मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे तुम फॉलो कर सकते हो, है ना। इंस्टाग्राम पे तुम चाहो तो मुझे डीएम भी कर सकते हो एंड ट्विटर पे फॉलो कर लेना। मैं हर प्रोटेस्ट में, हर कंपेन में तुम्हारे साथ रहता हूं बच्चों। एंड दूसरी चीज, रिजल्ट मिलेगा कहां से, रिजल्ट कहां से मिलेगा, कहां से मिलेगा? तो रिजल्ट तुम्हें प्रॉपरली मिलेगा स्कूल से। स्कूल वाले कुछ दिन में आपको बता देंगे कि आपका रिजल्ट और सर्टिफिकेट दोनों आ चुका है। बट स्टिल अगर तुम अभी भी चाहते हो अपने रिजल्ट और सर्टिफिकेट को लेना तो तुम डिजी लॉकर पे जाकर डिजी लॉकर पे जाकर अपने रिजल्ट और सर्टिफिकेट्स को डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट आउट कर सकते हो, बट स्कूल से लेना, वो ओरिजिनल है, ऑफिशियल है, हर जगह वैलिड है। बट डिजी लॉकर का अकाउंट जरूर रख लेना, कभी इनकेस कहीं हो और वहां पे तुम्हें एक्सेस नहीं कर सकते अपने रिजल्ट का, तो इजिली वहां से प्रिंट आउट निकाल सकते हो गाइस। और एक चीज, तुम्हारी हर चीज के लेटेस्ट अपडेट के लिए एक मैंने वेबसाइट सर्च की है। हालांकि ये आ, जो वेबसाइट है ये इजिली CBSE से related trend Hindustan, trend Hindustan dot, इसके बाद स्पेस देना एंड डॉट कॉम, गूगल पे जाना, सर्च करना इजिली, एंड यहां पर देखो लेटेस्ट अपडेट तुम्हें मिल जाएगी हर चीज से रिलेटेड, है ना। तो अभी सारी अपडेट्स मिल जाएगी तुम्हें, कोई भी अपडेट हो यहाँ पे मिल जाएगी। अभी इस पे थोड़ा काम चल भी रहा है, आ, काम चल रहा है ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि डेली के डेली अपडेट्स हो रहे हैं गाइस। तो मेक श्योर इस वेबसाइट पे जाना, लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एंड आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, और कोई भी प्रॉब्लम हो अपने रिजल्ट से लेके, अपने आने वाले एग्जाम को लेके, कंपार्टमेंट को लेके, आरटी को लेके या फिर सिलेबस को लेके, मेक श्योर कमेंट करना, मैं सारे कमेंट्स रीड करूंगा और हर सब कमेंट्स का एज पॉसिबल एज आंसर जरूर दूंगा गाइस। तो मिलते हैं फिर न्यू वीडियो में, till then keep watching exam news, और चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कोई भी प्रॉब्लम हो तो I am always with you. मेरे ट्विटर अकाउंट में मुझे फॉलो कर लेना, that is S U R Y A zero three one five guys. So keep watching exam news, good luck.